नमस्कार, आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। मैं हूं आपके साथ दीक्षा भानुप्रिया। टाटा समूह का चंदा बढ़कर दो हज़ार उन्नीस में छह सौ करोड़ पहुंच गया है। हैरानी की बात तो ये है कि टाटा समूह ने सबसे ज्यादा पैसा भाजपा को दिया है। क्या वजह है कि छह सौ करोड़ में से भाजपा को टाटा समूह ने सबसे ज्यादा पैसा दिया है? देखिए इस पूरी रिपोर्ट में।
टाटा समूह ने लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस के लिए लगभग पाँच सौ से छह सौ करोड़ रुपए का चंदा दिया है। यही नहीं, दो हज़ार चौदह से बढ़कर ये रकम दो हज़ार उन्नीस में लगभग बीस गुना बढ़ गई है। टाटा समूह ने इसके लिए एक ट्रस्ट का निर्माण किया है जिससे राजनीतिक दलों को चंदा दिया जा रहा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक टाटा समूह ने दो हज़ार चौदह के चुनाव में पच्चीस करोड़ रुपए ही बतौर चंदा दिए थे, लेकिन दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में पाँच सौ से छह सौ करोड़ रुपए चंदा दिया गया है, जिसमें से BJP को ही तीन सौ से साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए का चंदा दिया गया है, जबकि कांग्रेस को पचास करोड़ रुपए का चंदा दिया गया है और बाकी बचे डेढ़ सौ से दो सौ करोड़ रुपए की रकम अन्य पार्टियों जैसे कि तृणमूल कांग्रेस, भारतीय communist party, C P I am और एन सी पी जैसी पार्टियों को दिया गया है। ट्रस्ट का ये कहना है कि वो सदस्यों की संख्या के हिसाब से चंदा देती है और भाजपा सबसे ज़्यादा सीट वाली पार्टी है, इसलिए भाजपा को सबसे ज़्यादा चंदा दिया गया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.